दोस्तों नमस्कार, iTi technical course YouTube channel पे एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अभी जो नवोदय विद्यालय में आठ मार्च को एग्ज़ाम होने वाले हैं, उसमें से जो आपके पंद्रह नंबर हिंदी के पूछे जाएंगे, तो आपके साथ मैं प्रीवियस ईयर पेपर और उसके साथ साथ पचास पचास क्वेश्चन के चैप्टर बाय चैप्टर ले आ रहा हूँ। दोस्तों चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना, शेयर कर लेना। दोस्तों नवोदय विद्यालय में हर एक सब्जेक्ट में पंद्रह नंबर के हिंदी के पूछा जा रहा है और पंद्रह नंबर इंग्लिश के, जो अभी मैं आपके सामने पंद्रह नंबर हिंदी के क्वेश्चन पेपर की तैयारी करा रहा हूँ। प्रीवियस ईयर हिंदी के पेपर भी अपलोड कर दिया हूँ, किस किस चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसमें सब कुछ बताया गया है। चलिए आते हैं आज के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है। आज का जो चैप्टर है समास से संबंधित है। दोस्तों अभी तक प्रीवियस ईयर पेपर अपलोड है, नहीं देखें तो ज़रूर चैनल में विजिट करें, देखें। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक दी गई है, वहाँ पे आप लोगों को सब कुछ मिल जाएगा। चलिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं? दोस्तों सबको मालूम होगा, दो या दो से अधिक शब्द से जो मिलकर बने हुए जो नए शब्द सार्थक होते हैं उसे समास कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा पद अव्ययीभाव समास होता है? अव्ययीभाव समास वो होता है जिसका उत्तर पद, जिसका पहला पद, प्रथम पद प्रधान होता है, वही अव्ययीभाव समास कहलाती है। जैसे प्रतिदिन, प्रतिदिन में जो प्रति है तो प्रधान है यानी बड़ी है, इसलिए उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। यानी जिस समास का पहला पद यानी पूर्व पद अव्यय तथा प्रधान हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। जब प्रतिदिन में आपको मालूम हो गया होगा, प्रतिदिन जो है अव्ययीभाव समास है। प्रतिधन दिन बराबर प्रतिदिन यानी प्रत्येक दिन। अगला है समास का शाब्दिक अर्थ। समास का शाब्दिक अर्थ होता है संक्षेप करना, विस्तृत करना, फैलाना। समास दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को समास कहते हैं। समास का शाब्दिक अर्थ संक्षेप, यानी समास प्रक्रिया में शब्दों का संक्षिप्तीकरण किया जाता है, यानी विस्तृत फैलाया जाता है, वही समास कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, जिस समास में उत्तर पद प्रधान होने के साथ ही साथ पूर्व पद तथा उत्तर पद में विशेषण विशेष का संबंध भी होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? ये तो सबको मालूम होगा, इसको बोलते हैं कर्मधारय समास। इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, कर्मधारय समास। दोस्तों कर्मधारय समास क्या कहती है? जिस समस्त पद का उत्तर पद प्रधान हो तथा पूर्व पद व उत्तर पद में उपमान, उपमेय अथवा विशेषण विशेष संबंध हो, कर्मधारय समास कहलाता है।
जैसे बहुत सारे आपको एग्जाम्पल मैं बता देता हूँ। परम है जो आनंद यानी परमानंद, आधा है जो मरा अधमरा, महान है जो देव महादेव। इस तरह के जो आपको एग्जाम्पल मिलेंगे तो कर्मधारय के हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कर्मधारय समास किसमें है? कर्मधारय समास किसमें है? चक्रपाणि में, चतुर्थ युग में, माता पिता में। देखो माता पिता तो ये द्वंद्व समास हुई। द्वंद्व समास कहे तो जिस समस्त पद के दोनों पद प्रधान हो उसे द्वंद्व समास कहते हैं। इसका जो पांचवा का राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, नीलोत्पलम। अगला क्वेश्चन है, जिस समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं वह कौन सा समास कहलाता है? ऐसी समास जिनके दोनों पद अप्रधान होते हैं उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। द्वंद्व समास में क्या होता है दोस्तों? द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं और द्विगु समास में संख्यावाची होती है। जैसे सात सिंधुओं का समूह, दो पहरों का समूह, नील लोकों का समाहार, त्रिलोक, चौराहा। जैसे सात सिंधुओं का समूह है नहीं सप्त सिंधु, सात। जहाँ पे द्विगु समास का कहती है कि जहाँ पे संख्यावाची आए, जैसे नवरात्रियों का समूह नवरात्र, सात दिनों का समूह सप्ताह, ये द्विगु समास कहती है। द्वंद्व समास कहती है नदी और नाले, नदी नाले, राजा और प्रजा, ये द्वंद्व समास कहती है। तत्पुरुष समास क्या कहता है? जिस समास में बाद का अथवा उत्तर पद प्रधान हो उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। तो इसके देखिए चारों के आपको ऑप्शन बता दिए। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होने चाहिए, द्विगु समास में संख्यावाची होनी चाहिए, तत्पुरुष समास का उत्तर पद प्रधान होना चाहिए, और जो बहुव्रीहि है, बहुव्रीहि में कोई भी पद सम, वो प्रधान नहीं होते, दोनों पद अप्रधान होते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा डी नंबर होगा, दोनों पद अप्रधान बहुव्रीहि समास के होते हैं। जितेंद्रिया में कौन सा समास है? बहुव्रीहि, क्योंकि दोनों पद अप्रधान हैं। अगला क्वेश्चन है, विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है? विशेषण और विशेष के योग से कर्मधारय समास बनती है। अगला है, निम्नलिखित में से एक शब्द में द्विगु समास उस शब्द का चयन कीजिए। द्विगु समास में मैं बोला था ये संख्यावाची होते हैं। द्विगु समास संख्यावाची होती है, जैसे सप्ताह यानी सात दिन, सात दिनों का समूह यानी सप्ताह हो गया, ये द्विगु समास है। अगला है, किस समास के दोनों शब्दों के समानाधिकार होने पर कर्मधारय समास होता है? तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन है, देवासुर में कौन सा समास है? देवासुर द्वंद्व समास, यानी दोनों पद प्रधान है जिस समास के, वो द्वंद्व समास कहलाएगी। अगला है, किसमें सही सामासिक पद है? दिवारात्रि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देशांतर में कौन सा समास है? बहुब्रीहि समास। देशांतर बहुब्रीहि समास यानी दोनों पद अप्रधान होते हैं, वो बहुब्रीहि समास कहलाती है। द्विगु समास का उदाहरण कौन सा है? त्रिभुवन। द्विगु समास का उदाहरण त्रिभुवन है। अगला क्वेश्चन, दीनानाथ में कौन सा समास है? कर्मधारय समास। दीनानाथ कर्मधारय, कर्मधारय समास। अगला है, इनमें से द्वंद्व समास का उदाहरण है रुपया पैसा। रुपया पैसा दोनों पद प्रधान है द्वंद्व समास का। अगला है, अव्ययीभाव समास का एक उदाहरण यथाशक्ति का सही विग्रह क्या होगा? यथाशक्ति का शक्ति के अनुसार। मुख्य दर्शन में कौन सा समास है? इसका राइट आंसर होगा तत्पुरुष समास, क्योंकि दोनों अप्रधान शब्द हैं। यहाँ पे देखिए, कौन सा शब्द बहुब्रीहि समास का सही उदाहरण है? पंचानन। बहुब्रीहि समास, बहुब्रीहि समास यानी पंचानन, दोनों पद अप्रधान है। पाप पुण्य में कौन सा समास है? द्वंद्व। पाप पुण्य में द्वंद्व समास, क्योंकि द्वंद्व समास कहती है दोनों पद प्रधान होने चाहिए। पाप और पुण्य दोनों प्रधान है, नहीं द्वंद्व समास कहलाएगी। लंबोदर में कौन सा समास है? बहुब्रीहि समास। लंबोदर, लंबा है उधर जिसका लंबोदर, गणेश जी। इसका राइट आंसर होगा डी नंबर, बहुब्रीहि समास। निशाचर में कौन सा समास है? निशाचर बहुब्रीहि समास, क्योंकि दोनों पद अप्रधान है। देश प्रेम में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। देश प्रेम, क्योंकि तत्पुरुष समास कहती है जिसका उत्तर पद प्रधान हो। हम्म, चौराहा में कौन सा समास है? द्विगु समास। चौराहा द्विगु समास कहती है संख्याबाजी। चौराहा यानी चार मार्ग, चार राहों का समूह यानी चौराहा। अगला है, दसमुख में कौन सा समास है? दसमुख बहुब्रीहि समास, सबको मालूम होना चाहिए। दसमुख यानी बहुब्रीहि समास। दशानंद जिनके हैं, जैसे रावण। परमेश्वर में कौन सा समास है? कर्मधारय समास। परमेश्वर कर्मधारय समास।
अगला क्वेश्चन है, सुपुरुष में कौन सा समास है? कर्मधारय समास सुपुरुष में है। अनायास में कौन सा समास है? नह या नच। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कंटिन्यू आप देखते रहना लास्ट तक, आपको समास बिल्कुल रट जाएगी, यानी कंपाउंड कंप्लीट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट, आपको 50 क्वेश्चन इसी तरह सॉल्व करवाएंगे। गौशाला में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। गौशाला, गौशाला यानी उत्तर पद जिसका प्रधान हो वो कहलाती है तत्पुरुष समास। पीताम्बर में कौन सा समास? बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास पीताम्बर बहुव्रीहि समास क्यों होगा? क्योंकि दोनों पद अप्रधान हैं। नरोत्तम में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। सबको मालूम होगा नरोत्तम, तम यानी तत्पुरुष समास जिसका उत्तर पद प्रधान होता है। नवग्रह में कौन सा समास है? द्विगु समास। द्विगु समास यानी जिस जिसमें संख्यावाची होती है। विद्यार्थी में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। <clears throat> तत्पुरुष विद्यार्थी जिसका उत्तर पद प्रधान हो वो तत्पुरुष समास कहलाती है। आजन्म शब्द अव्ययी भाव का उदाहरण। आजन्म अव्ययी भाव में जिसका पहला पद यानी प्रथम पद या पूर्व पद प्रधान हो उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। युधिष्ठिर में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। युधिष्ठिर में बहुव्रीहि समास होगा। कन्यादान में कौन सा समास है? कन्यादान तत्पुरुष। कन्यादान तत्पुरुष इसलिए होगा क्योंकि उत्तर पद प्रधान है। गगनचुंबी में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। गगनचुंबी। सात नहीं, सांग पात में कौन सा समास है? द्वंद्व समास। सांग पात द्वंद्व, क्योंकि दोनों पद प्रधान है, द्वंद्व समास कहलाएगी। धक्का मुक्की में कौन सा समास है? द्वंद्व समास। क्यों? क्योंकि दोनों पद प्रधान है, द्वंद्व समास कहती है दोनों पद प्रधान होने चाहिए। यहाँ पे धक्का और मुक्की दोनों पद प्रधान है। त्रिफल में कौन सा समास है? द्विगु समास। त्रिफल यानी दिदु द्विगु समास यानी जिसमें संख्यावाची हो। नील कमल में कौन सा समास है? कर्मधारय। नीला है कमल जो कंठ, जैसे नीलकंठ। अगला है चतुर्भुज में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। चतुर्भुज में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। तन मन धन में कौन सा समास है? द्वंद्व समास। तन मन धन में द्वंद्व समास है। भाई बहन में कौन सा समास है? भाई और बहन यानी द्वंद्व समास होगा। चक्रपाणि में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। चक्रपाणि।
भाई बहन यानी दोनों पद उत्तर हैं, यानी प्रधान है, तो द्वंद्व समास कहलाएगी। पाप पुण्य द्वंद्व समास, क्योंकि दोनों पद पाप और पुण्य दोनों पद प्रधान है, इसलिए द्वंद्व समास कहलाएगी। वनवास में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। पंचवटी में कौन सा समास है? द्विगु समास। पंचवटी क्योंकि पांच जगह का बता रहा है, इसलिए जहाँ पे संख्यावाची हो वहाँ पे द्विगु समास। मृगनयनी में कौन सा समास है? कर्मधारय। मृगनयनी में कर्मधारय समास। पंचवटी में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। तो दोस्तों आपके पास सामने 50 क्वेश्चन समास से संबंधित अपलोड कर दिए गए हैं, आप लोग जरूर देख के जाना क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन पेपर है ये। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना।